नमस्कार, NBharat के साथ मैं हूँ टीएन मनीष। मरुधरा के महाकुंभ यानी राजस्थान के सियासी रण में सुबह सात बजे से मतदाता का जो रुझान और उत्साह लोकतंत्र के इस उत्सव को लेकर के था, वो लगातार जारी है। शाम पाँच बजे तक का आंकड़ा बताता है कि अड़सठ दशमलव दो चार फीसदी मतदान राजस्थान में हुआ है, यानी मतदाताओं का रुझान और उत्साह किसी भी स्तर पे कम नहीं हुआ। खास बात यह भी है कि अभी तक जिन जिन मतदान केंद्रों में मतदाताओं की कतारें हैं, उन मतदान केंद्रों में मतदाताओं को अपने मताधिकार के प्रयोग का पूरा मौका दिया जाएगा, यानी ये जो प्रतिशत है ये और भी बढ़ेगा। अभी हमारे पास कुछ चुनिंदा विधानसभा सीटों के आंकड़े मौजूद हैं जो शाम पाँच बजे तक की स्थिति बयां करते हैं। उदयपुर में चौंसठ दशमलव नौ आठ फीसदी पाँच बजे तक हुआ है, टोंक में अड़सठ दशमलव सात आठ, सीकर में अड़सठ दशमलव चार आठ, जालोर में चौंसठ दशमलव एक शून्य, जोधपुर में चौंसठ दशमलव तीन दो, कोटा में सत्तर दशमलव शून्य दो, झालावाड़ में तिहत्तर फीसदी, झुंझुनू में अड़सठ फीसदी और करौली में पैंसठ फीसदी, नागौर में सड़सठ फीसदी, पाली में साठ फीसदी, प्रतापगढ़ में सत्तर फीसदी और राजसमंद में सड़सठ फीसदी मतदान हुआ है। ये मतदान का जो प्रतिशत है ये बता रहा है कि लोगों में उत्साह रहा। खास बात यह है कि इस बार ध्रुवीकरण एक ऐसा शब्द राजस्थान की राजनीति में मुझे खुद देखने में आया जो पोलराइजेशन कर रहा है वोटों का, यानी जातीय आधार पर भी वहां पर फैसले पलट सकते हैं। अभी कांग्रेस का अपना दावा है कि कांग्रेस को उसकी योजनाओं का प्रतिसाद और प्रतिफल मिल रहा है, इसलिए वोटिंग परसेंटेज बढ़ा है। और इस बार कांग्रेस के तमाम नेता ये भी कह रहे हैं कि इस बार राजस्थान का पुराना रिवाज बदलेगा, यानी जनता इस बार रिपीट करेगी सरकार को, जबकि ऐसा होता नहीं है। राजस्थान में पिछले दो दशक से अधिक का रिकॉर्ड है कि हर चुनाव में जनता एक बार भाजपा तो एक बार कांग्रेस को मौका देती है, क्योंकि उसका ये मानना रहता है कि रोटी नहीं पलटेंगे तो रोटी जल जाती है। और बात जब विकास की रोटी की आए तो जनता बहुत समझदार है, जनता अपना फैसला उसी तरह से लेती है। लेकिन इस बार जाति के तवे पर राजनीति की रोटी सिक रही है, कहीं ना कहीं ध्रुवीकरण हो रहा है। उसका, उसका कारण है कि बहुत सारे ऐसे कद्दावर नेता भाजपा और कांग्रेस में रहे जो टिकट के दावेदार थे, उनको नहीं मिला, वो बागी हुए, भीतरघाती भी हुए। तो इस तरह के जो नेता हैं वो दोनों बड़े दलों के समीकरण को बिगाड़ने का काम भी कर सकते हैं। दूसरी बात, आदिवासी वोट जो वो किसकी तरफ गया है, दलित वोट किसकी तरफ गया है, और इसके अलावा मीणा वोट किसकी तरफ गया है, क्षत्रिय वोट किसकी तरफ गया है, जाट लैंड का वोट किसकी तरफ गया है। तो ये अलग-अलग जो जातीय आंकड़े हैं वो क्या कह रहे हैं। वोटिंग परसेंटेज जो बढ़ा है वो क्या अपने प्रत्याशी की जाति और चेहरे को देख करके बढ़ा है या पार्टी के लिए बढ़ा है, इस पर भी बात है। तो ये पूरा की पूरा जो मामला है 3 दिसंबर को नतीजों के साथ ये क्लियर होगा कि हकीकत में भाजपा और कांग्रेस के जो दावे थे वो दावे कितनी हकीकत थे, कितना फसाना थे। क्योंकि लोकतंत्र में मतदाता जो है वो भगवान का दर्जा रखता है। 5 साल में एक बार उसको ऐसा मौका मिलता है जब तमाम प्रत्याशी और राजनेता, बड़े-बड़े लोग उसके दरवाजे पर आते हैं, अपना पल्लू फैलाते हैं और वोट की भीख मांगते हैं। लेकिन उस दौरान वो याद रखता है कि जब आप विधायक थे, जब आप मंत्री थे, तब आपने उसकी कितनी सुनी, कितनी नहीं सुनी, ये भी एक आधार वोट का बनता है। अगर हम बात करें, हो सकता है अशोक गहलोत जी से खुद से लोगों का सरोकार रहे, लोग उनसे नाराज ना हो, लेकिन विधायकों से नाराजगी बिल्कुल है, प्रतिनिधि से नाराजगी बिल्कुल है। ऐसे ही बीजेपी में बड़ा चेहरा वसुंधरा, उनका क्या रोल रहा, कितना रोल रहा, कितना हो सकता था, केंद्रीय नेतृत्व ने कैसे तय किया, मोदी की रैली कितनी हुई, योगी की रैली कितनी हुई, अमित शाह की रैली कितनी हुई, और बड़े नेता कितने आए, केंद्रीय मंत्रियों की कितनी फौज उतारी गई, कैसे केंद्रीय नेतृत्व ने उत्तर प्रदेश सहित अलग-अलग राज्यों के अपने संगठन के लोगों को राजनीति के लिए वहां भेजा, कैसे स्थानीय स्तर पर उनको सहयोग मिला, नहीं मिला, इस तरह की बातें बीजेपी के राजनीतिक भविष्य को राजस्थान में तय करने का कारण बनेगी। लेकिन अभी भाजपा और कांग्रेस दोनों ही आत्मविश्वास से भरे हैं, दोनों के अपने दावे हैं, दोनों के अपने वादे हैं, लेकिन इन दोनों के ही नसीब को वहां की जनता EVM में लगातार कैद कर रही है और 3 दिसंबर तय करेगा कि जितनी भी ये बातें थीं, इन बातों के ऊपर जनता जनार्दन साबित हुई या ये बातें साथ चली। राजस्थान के रण के लिए अभी के लिए इतना ही। नमस्कार।